Uttarakhand BSc nursing, GNM, ANM, paramedical entrance exam session 2024। ऐसे तमाम स्टूडेंट जो 2024 के एंट्रेंस एग्जाम, चाहे बीएससी नर्सिंग की बात करें, जीएनएम की बात करें, एएनएम की बात करें, पैरामेडिकल की बात करें, जो Hnbumu के द्वारा कंडक्ट आपके उत्तराखंड स्टेट में कराया जाता है, उन तमाम स्टूडेंट के लिए आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कब तक आपके एंट्रेंस एग्जाम के जो फॉर्म है, चाहे वो बीएससी नर्सिंग की बात करें, जीएनएम की बात करें, एएनएम की बात करें, पैरामेडिकल की बात करें, कब तक आपके फॉर्म देखने को मिलेंगे, क्या क्राइटेरिया यहाँ पे रहता है, किस तरीके से पेपर होता है और किस तरीके से आपका सारा शेड्यूल होता है एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू एडमिशन लेने का, ये सारी चीज़ें मैं आज की वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आप तमाम स्टूडेंट को काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करना चाहूँगा। स्टूडेंट 2024 में जो स्टूडेंट है, जैसे मैंने बता दिया था कि बीएससी नर्सिंग हो, जीएनएम हो, एएनएम हो, पैरामेडिकल हो, 2024 के लिए मैंने ऑलरेडी व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया। स्टूडेंट नंबर आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे nine five three six zero one two zero double eight. ध्यान देना स्टूडेंट, ये ग्रुप मैंने प्रीवियस ईयर में भी बना दिया था, इस बार मैंने ग्रुप बना रखा है। आप देख सकते हैं स्टूडेंट, इस ग्रुप में ऑलरेडी 61 मेंबर ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। प्रीवियस ईयर के ग्रुप का पैटर्न मैं आपको दिखा देता हूँ स्टूडेंट, आप अपनी स्क्रीन में देख रहे होंगे 2023 का ग्रुप है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट, मैंने हर एक अपडेट यहाँ पे प्रोवाइड किया था, चाहे वो काउंसलिंग से रिगार्डिंग हो, एडमिशन से रिगार्डिंग हो, मैं आपको दिखा भी देता हूँ स्टूडेंट। फिर मैं आगे डिस्कस करूंगा कि इस ग्रुप बनाने का पीछे का पर्पज क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक अपडेट इस ग्रुप में आपको प्रोवाइड किया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले ध्यान देना स्टूडेंट, ग्रुप बनाने का पर्पज क्या है, यहाँ पे आप देख सकते देखना स्टूडेंट। सबसे पहले जो मिलेगा आपको, यहाँ पे आप देख रहे होंगे पहले नंबर पे प्रीवियस ईयर 2023 क्वेश्चन पेपर, चाहे हो बीएससी नर्सिंग वाले हो, जीएनएम वाले हो, एएनएम वाले हो, पैरामेडिकल वाले हो, बेशक मैं उनके लिए सेपरेट वीडियो आऊंगा लाऊंगा, पहले लेकिन यहाँ पे बीएससी नर्सिंग वाले स्टूडेंट देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आपको 2023 का आपको मिलेगा ग्रुप में। सेकंड बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलेगा student, entrance exam related all update. तो कहने का मतलब है जो एंट्रेंस एग्जाम आपका कब आएगा, किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है, ये सारा अपडेट आपको ग्रुप में मिलेगा। उसकी हेल्प, आप लोगों की हेल्प भी उसी ग्रुप में आपकी कराई जाएगी। थर्ड अपडेट यहाँ पे आप देख सकते हैं student, result and counselling related related कहने का मतलब है जो काउंसलिंग आपकी होती है, रिजल्ट होती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 2023 में किस तरीके से मैंने ग्रुप में यहाँ पे दिया है, आप देख भी रहोगे काउंसलिंग सीट अलॉटमेंट लेटर इस तरीके से आप देख रहे होंगे स्टूडेंट। और सेम यहाँ पे तीसरे पॉइंट की बात, चौथे पॉइंट की बात करेंगे student, previous year paper according notes. तो यहाँ पे ध्यान देना स्टूडेंट, पहले आप देख सकते हैं previous year paper according notes किस तरीके से मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट, मैं आपको क्यों बताना चाह रहा हूँ कि ग्रुप बनाने का पर्पज क्या है। नॉर्मली आप update with nabu सर्च करना और update, update with nabu search करने के बाद प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाना। प्लेलिस्ट के सेक्शन में आप जब जाओगे तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे H N B U M U B S C nursing G N M A N M paramedical. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे मेरे द्वारा काफ़ी वीडियोस यहाँ पे दी गई है। मेरे को ऑलरेडी दो साल का एक्सपीरियंस स्टूडेंट, आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट के सेक्शन में। मैं ध्यान देना स्टूडेंट, मैं आपको पहले ही कह रहा हूँ प्लेलिस्ट की सेक्शन की सारी वीडियोस देखना, उसके बाद ही आप इस ग्रुप को ऐड होना। और अगर आपके जो सीनियर्स हैं उनसे जरूर आप एक बार रिकमेंड ले लेना, सलाह ले लेना कि update with nabu की तरफ से Hnbumu का ऑल ऑल अपडेट यहाँ पे मिलता है, चाहे वो एडमिशन से रिलेटेड हो, क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड हो, चाहे आपकी काउंसलिंग से रिलेटेड हो। तो यही चीज़ें मैं आपको कह रहा था स्टूडेंट, आप प्रीवियस ईयर से लेकर, क्योंकि मैंने ऑलरेडी बता दिया स्टूडेंट, मेरे को दो साल का पूरा एक्सपीरियंस यहाँ पे है। अगर आप मेरे साथ कनेक्ट होंगे तो कहीं ना कहीं आपका ही बेनिफिट यहाँ पे रहने वाला है। पांचवा अपडेट यहाँ पे देख सकते हैं स्टूडेंट, स्कॉलरशिप से रिलेटेड आपको अपडेट मिलेगा। छठवां जो अपडेट मिलेगा वो अपडेट आपको मिलेगा जॉब अपडेट। कहने का मतलब है जो BSc nursing, GNM, Anm, paramedical में जब आप एंट्रेंस एग्जाम के बाद आफ्टर जब एडमिशन ले लोगे, उसके बाद जो भी जॉब आप अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे ऑल इंडिया में आ, आपके लिए उत्तराखंड स्टेट में आती है, वो हर अपडेट आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट, इस ग्रुप की जो वैलिडिटी है लाइफ टाइम तक रहने वाली है। और शुल्क आप देख सकते हैं स्टूडेंट मात्र सौ रुपये रखा है और सौ रुपये के पीछे आप बेनिफिट देख सकते हैं स्टूडेंट, हर एक प्रिपरेशन से लेकर आपके एंट्रेंस एग्जाम से लेकर आपके एडमिशन से लेकर स्कॉलरशिप से लेकर तमाम यहाँ तक कि जॉब तक का भी अपडेट आपको लाइफ टाइम तक मिलने वाला है। I hope ये आप तमाम स्टूडेंट को समझ में आ चुका होगा कि ग्रुप बनाने के पीछे का पर्पज क्या है और क्या इसके पीछे का मोटिव है। और मैंने ऑलरेडी बता दिया स्टूडेंट, 61 मेंबर इस ग्रुप में ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। अब यहाँ पे ध्यान देना स्टूडेंट, प्रीवियस ईयर की यहाँ पे बात करेंगे। प्रीवियस ईयर में जो आपका जो एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म था वो आपका मई मंथ में यहाँ पे आया था, फर्स्ट वीक ऑफ मई यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हंड्रेड परसेंटेज चांसेस स्टूडेंट 2024 में मई या अप्रैल लास्ट में आपका एंट्रेंस एग्जाम के रिगार्डिंग फॉर्म दिख सकता है। और प्रीवियस ईयर में जो पेपर होता है स्टूडेंट 11 जून को यहाँ पे हुआ था, सेम यहाँ पे भी आपका पेपर जून में ही देखने को मिलेगा। तो यही चीज़ें कह रहा था स्टूडेंट, अगर आप मेरे साथ कनेक्ट होंगे हर एक अपडेट आपको यहाँ पे मिलेगा। बाकी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट, यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन है क्या यहाँ पे रहने वाली है। ध्यान देना स्टूडेंट, आपके टेन प्लस टू में बायोलॉजी आपके सब्जेक्ट होनी चाहिए। मिनिमम परसेंटेज जो यहाँ पे आपके क्राइटेरिया यहाँ पे साफ साफ मेंशन लिख रखा है, 45% परसेंटेज यहाँ पे आपकी कंपलसरी यहाँ पे होने चाहिए टेन प्लस टू में, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी तीनों को जोड़ के। और यहाँ पे इंग्लिश आपकी कंपलसरी होनी चाहिए स्टूडेंट, यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर रखा है। बाकी आपका डोमिसाइल ऑफ उत्तराखंड होने चाहिए और, और काफ़ी स्टूडेंट होंगे जो आउट ऑफ उत्तराखंड होंगे, तो उन स्टूडेंट को मैं बताना चाहूँगा वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन इसके लिए क्राइटेरिया यहाँ पे ये है स्टूडेंट, आपका टेंथ या ट्वेल्थ उत्तराखंड स्टेट से होना चाहिए, then ही आप यहाँ पे, अगर आप अदर स्टेट के हैं then ही आप यहाँ पे उत्तराखंड का जो बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम है उसके लिए एलिजिबल हो। इस चीज़ का आप ध्यान रखना स्टूडेंट। एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग मैंने आपको बता दिया, आपके बायोलॉजी में टेन प्लस टू में 45 परसेंटेज फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो को जोड़कर होने चाहिए। और ध्यान देना स्टूडेंट, जो स्टूडेंट अपेयरिंग है, कहने का मतलब जो रिसेंटली 2024 में अपना बोर्ड एग्जाम देंगे वो भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल है, बस बशर्ते कि उनके आफ्टर रिजल्ट 45% परसेंटेज यहाँ पे कंपलसरी होने चाहिए।
I hope ये वीडियो आप तमाम स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल रहेगी। बाकी यहाँ पे पेपर पैटर्न की रिगार्डिंग थोड़ा सा डिस्कस कर लेता स्टूडेंट। यहाँ पे ध्यान देना स्टूडेंट, आपके हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन आता है, नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होती है। केमिस्ट्री के ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं, फिजिक्स के ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं, बायोलॉजी के ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं, इंग्लिश के ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं और नर्सिंग एप्टीट्यूड के आपके ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं। मैं प्रीवियस ईयर का पेपर क्वेश्चन पेपर का थोड़ा दिखा भी लेता स्टूडेंट। यही चीज़ें मैं आपको कहता हूँ स्टूडेंट, जब आप ऐड होंगे मेरे साथ तो हर एक अपडेट आपको मिलेगा, चाहे वो बीएससी नर्सिंग वाले हो, जीएनएम वाले हो, एएनएम वाले हो, पैरामेडिकल वाले हो, उनके लिए बेशक मैं अलग से वीडियोस बनाऊंगा, लेकिन आप डेमो देख सकते हैं स्टूडेंट क्या मैंने बताया ग्रुप के पीछे का पर्पज। यही चीज़ें कहते हैं स्टूडेंट, पहले प्लेलिस्ट के सेक्शन में आप वीडियोस देख लेना। उसके बाद आपको लगता है कि हाँ श्योर मुझे update with nabu के साथ जाना चाहिए, आप डेफिनेटली मुझे जो नंबर मैंने आपको स्क्रीन पर देख रहे होंगे, आप अपनी स्क्रीन पर आपको डेफिनेटली उस पर मुझे मैसेज करना है। मैसेज करने के बाद आप ग्रुप में ऐड हो जाओगे स्टूडेंट। उसके बाद आपको हर एक चीज़ है, कहने का मतलब आपको निश्चिंत हो जाना है, आपके आपको हर अपडेट यहाँ पे मिलेगा एंट्रेंस एग्जाम के रिगार्डिंग, नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। लेकिन ध्यान देना स्टूडेंट, मैं अपनी तरफ से जितना एफर्ट दूंगा वो मैं दूंगा, लेकिन आपको अपनी तरफ से भी एफर्ट देना है। एक बेस्ट स्ट्रेटजी के साथ आपको अपनी तैयारी करनी है, स्मार्ट स्टडी आपको करनी है, then आपके यहाँ पे चांसेस सक्सेस के हंड्रेड परसेंटेज होंगे स्टूडेंट। I hope ये वीडियो आप तमाम स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल रहेगी। अनदर क्वेरी आपकी इसके रिगार्डिंग है तो जरूर कमेंट बॉक्स में पूछ लेना।